तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। These are the words of Netaji Subhash Chandra Bose. Hello friends, आज के Advit Ka Gyan में आपके लिए एक और ज्ञान जो है Netaji Subhash Chandra Bose के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। Netaji Subhash Chandra Bose का जन्म 23rd January 1897 में कटक ओडिशा में हुआ था। उनके माता-पिता का नाम था जानकीनाथ बोस और प्रभावती देवी। जानकीनाथ बोस एक बहुत ही वेल नोन लॉयर थे और प्रभावती देवी एक इंडियन एक्टिविस्ट। वो नौवे थे अपने चौदह भाई बहनों में। Netaji Subhash Chandra Bose को स्कूल में स्पोर्ट्स से ज़्यादा स्टडीज़ में इंटरेस्ट था। वो स्वामी विवेकानंद के काम से बहुत इंस्पायर हुए थे और स्वामी विवेकानंद की बहुत सारी किताबें भी पढ़ी थी। इसके साथ साथ उन्होंने ब्रिटिश रूल और ब्रिटिश इंडिया के ऊपर भी बहुत कुछ किताबें पढ़ी थी, जिससे उनके अंदर एक जोश भर गया था कि उनको ब्रिटिश को इंडिया से बाहर निकालना है। उनके एक ब्रिटिश टीचर थे जो हमेशा इंडियन स्टूडेंट्स को बहुत नीचा दिखाते थे, जिससे सुभाष चंद्र बोस जी को उनसे नफरत हो गई। एक दिन उस टीचर और सुभाष चंद्र बोस जी के बीच में एक हाथापाई हो गई और netaji को उनकी यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ कोलकाता से निकाल दिया गया था। उनके पिताजी जानकीनाथ बोस जी चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस जी इंग्लैंड जाए और आईसीएस मतलब इंपीरियल सिविल सर्विसेज में ज्वाइन करें। इंपीरियल सिविल सर्विसेज का मतलब होता है उस समय की इंडियन आर्मी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट को सर्व करती थी। वो इंग्लैंड गए और उन्होंने अपने आईसीएस टेस्ट में फोर्थ रैंक लाई और उन्होंने अपना आईसीएस ज्वाइन कर लिया। लेकिन कुछ महीनों के बाद उन्होंने वो छोड़ दिया क्योंकि उनको फॉरेन गवर्नमेंट को नहीं करना था सर्व, उनको करना था अपनी खुद के देश को सर्व। तो वो वापस इंडिया आ गए और उन्होंने अपनी खुद की फ़ौज शुरू की, azad Hind Fauj. azad Hind Fauj कुछ ही महीनों में बहुत बढ़ गई क्योंकि आईसीएस के इंडियन फौजी फॉरेन गवर्नमेंट को नहीं खुद की देश को सर्व करना चाहते थे। उन्होंने azad Hind Fauj ज्वाइन कर ली और वो बहुत बढ़ गई। इससे ब्रिटिश गवर्नमेंट को बहुत नुकसान हुआ और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सुभाष चंद्र बोस जी को बहुत बार अरेस्ट करने की कोशिश की, लेकिन हर बार नाकाम रहे। वर्ल्ड वॉर टू के समय सुभाष चंद्र बोस जी अचानक गायब हो गए थे। बहुत महीनों तक उनका कोई अता पता नहीं था और बहुत लोगों ने ऐसा मान लिया था कि सुभाष चंद्र बोस जी अब नहीं रहे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। जर्मनी से एक रेडियो आया था उस समय कि सुभाष चंद्र बोस जी जर्मनी में है और उन्होंने नाजीज मतलब हिटलर से एक समझौता किया था कि उनकी फ़ौज, नाजीज फ़ौज इंडिया को ब्रिटिश से छुड़वाने में मदद करेगी। और जापान उस समय एक बहुत बड़ी कंट्री बन चुका था, उसके पास दुनिया में सबसे बड़ी सेनाओं में से एक थी। तो सुभाष चंद्र बोस जी ने जापान से भी एक ऐसा ही समझौता किया कि उनकी सेना ब्रिटिश को इंडिया से निकालने में मदद करेगी। ऐसे हम इंडियंस में उस समय एक बहुत बड़ा जज्बा आ गया था कि अब ब्रिटिश हमारे ऊपर रूल नहीं करेंगे। जब netaji जापान में थे, हिरोशिमा नागासाकी पे न्यूक्लियर बॉम्बिंग हुई थी, जिससे जापान ने सोवियत यूनियन को अनकंडीशनल सरेंडर कर दिया था। तब एक जापानीज गवर्नर, गवर्नर इसोडा ने netaji को रेडियो कॉल किया था कि आपको वहाँ से जल्द से जल्द इवैक्यूएट करना चाहिए। तो Netaji Subhash Chandra Bose ने अपने कुछ करीबी दोस्तों को लिया, एक बॉम्बर, बॉम्बर एक तरीके का प्लेन होता है, एक बॉम्बर को लोड किया और वहाँ से निकले। लेकिन वो बॉम्बर ओवरलोडेड था, इसकी वजह से जब वो ताइपाई में लैंड कर रहे थे वो क्रैश हो गया और ऐसा माना जाता है कि Netaji Subhash Chandra Bose भी उस क्रैश में उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन बहुत सारी कंट्रोवर्सी थ्योरीज भी हैं, जैसे कि वो रशिया, वो ज़िंदा थे और वो रशिया चले गए थे और वहीं पे रहते थे, या फिर कुछ लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि वो इंडिया वापस आ गए थे और एक नई आइडेंटिटी बना के रहते थे और वो नई आइडेंटिटी थी गुमनामी बाबा। आज 23rd January netaji की 126th birth anniversary, जिसको हम Parakram Diwas के नाम से मनाते हैं, आओ हम इसे सेलिब्रेट करें और उनको याद करें। Jay Hind.